Hello guys, welcome back to our YouTube channel. तो इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे class 10th के maths class notes chapter trigonometry के। ठीक है, बड़ी फुर्सत से trigonometry चैप्टर के मैंने आपके लिए नोट्स बनाए हैं, because ये चैप्टर जो है किसी को तो यूज़ करना ही नहीं आता इस चैप्टर को कि किस तरीके से इसको यूज़ करना है, एप्लीकेशन क्या है इस trigonometry की ये नहीं पता। ठीक है, तो trigonometry एक तरह से इंजीनियरिंग चैप्टर है, बहुत काम आने वाला चैप्टर है। ऐसा नहीं है कि इसका यूज़ नहीं है, आपको बहुत काम आने वाला चैप्टर है और बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स के ऊपर बेस्ड चैप्टर है। क्लियर है? तो इस चैप्टर को मैंने इस तरीके से मतलब आ, आपके सामने रिप्रेजेंट करा है मैंने कि आपको हर एक चीज़ मैं आपके सेट कर दूंगा दिमाग के अंदर कि चैप्टर बेसिकली आपको कहना क्या चाह रहा है। ठीक है, और नोट्स भी इसी टाइप से मेंटेन किए मैंने कि आप वास्तव में अगर इस नोट्स को आप देखोगे, हालांकि मैं इसके पीडीएफ आपको दे दूंगा, और इस नोट्स को देखने पर ही आपको चैप्टर समझ में आने लगेगा। ठीक है, इस लेक्चर की भी आपको इतनी नीड नहीं होगी because मैंने नोट्स को ही इस तरीके से मेंटेन किया है कि आपको हर एक चीज़ एक ही बार में सेट हो जाएगी दिमाग के अंदर। और मेरा एक इंटेंशन यही है कि यार स्टूडेंट के सामने चीज़ों को इस तरीके से रिप्रेजेंट करा जाना चाहिए कि एक बार में स्टूडेंट समझ जाए कि यार कहना क्या चाह रहे हैं हम। ठीक है, तो भाई देखो सिंपल सी बात है, trigonometry चैप्टर क्या है? तो trigonometry चैप्टर जो होता है, trigonometry ये एक तरह से तीन वर्ड से मिलकर बना हुआ है। किससे? ये trigonometry पूरा वर्ड है ना, इस तीनों वर्ड्स, trigonometry पूरा वर्ड्स है ना, पूरे वर्ड के अंदर आपको देखो, एक तो आपको ट्राई दिख रहा है, ठीक है, एक गोना दिख रहा है और एक मैट्री दिख रहा है। ट्राई मीन्स होता है बेटा थ्री, ठीक है, गोना मीन्स होता है हमारा साइड्स एंड मैट्री मीन्स होता है मेजरमेंट, मतलब थ्री साइड्स मेजरमेंट, वो होता है हमारा trigonometry. बात क्लियर है? ठीक है, तो इसी को ही हमारे को देखना है, एक थ्री साइड्स मेजरमेंट। अब देखो यहाँ पर क्या है, एक मैंने स्टेटमेंट लिखी हुई है, इस स्टेटमेंट को देखो, trigonometry कहती है कि तुम मुझे एक साइड और एक एंगल दे दो बस। चैप्टर को समझने के लिए ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कि trigonometry कहती क्या है। मैं तो इसे कहूँगा कि ये डेफिनेशन एक तरह से trigonometry की, कि trigonometry आपको सिंपल सा कहती है कि तुम मुझे एक साइड दे दो और एक एंगल दे दो, बस मैं सेट कर दूंगी हर चीज़ को। क्या कहती है trigonometry कि तुम मुझे एक साइड दे दो, एक एंगल दे दो, हर चीज़ मैं सेट कर दूंगी, हर चीज़ को प्रूफ करने में मैं बिल्कुल एप्लीकेबल हूँ फिर। ठीक है, तो trigonometry के लिए एक साइड और एंगल की रिक्वायरमेंट है। ये एक तरह से रिक्वायरमेंट आपको मैं बताना चाह रहा हूँ कि trigonometry चैप्टर के लिए किस चीज़ की रिक्वायरमेंट है, एक साइड की रिक्वायरमेंट है और एक एंगल की रिक्वायरमेंट है। क्लियर है बात? अगर आपके पास में एक साइड दी हुई है और एक एंगल दिया हुआ है ना, तो आप सब कुछ निकाल सकते हो, फिर कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अब अगर मैं आपके आपके सामने ये बताना चाहूँ कि यार trigonometry चैप्टर की एप्लीकेशन क्या है, कहाँ पर इसका यूज़ करेंगे, तो देखो अगर मैं आपको बोलता हूँ <coughs> कि यार एक <coughs> दुबई के अंदर बुर्ज खलीफा है और बुर्ज खलीफा की हाइट अपने को देखनी है। मान के चलो कि बुर्ज खलीफा बना हुआ है ये लो, ये हाइट बहुत बड़ी है, ठीक है। और हमारा भाई चिंटू है ना, वो यहाँ पर खड़ा है, समझ रहे हो। और ये क्या कर रहा है, ये चिंटू जो है ये इंजीनियरिंग वाला बंदा है। कौन सा बंदा है? इंजीनियरिंग करी हुई है इस भाई ने, क्लियर है, पढ़ा लिखा बंदा है, बहुत अच्छे से इंजीनियरिंग करी है और बिल्कुल शानदार तरीके से इंजीनियरिंग करी है इसने, ठीक है। ऐसा वैसा नहीं है कि बस इंजीनियरिंग कर ली धक्के मार के, नहीं, बिल्कुल टॉपर रहा हुआ है और की है, ठीक है। अब इंजीनियरिंग में इसने एक चैप्टर पढ़ा था जिसका नाम था trigonometry. क्या नाम था? ये trigonometry दिख रहा ना, इस चैप्टर का नाम था trigonometry. इस भाई ने क्या देखा कि यार ये बुर्ज खलीफा है ना, इसकी हाइट को मेरे को देखना है, क्या इसकी हाइट को मेरे को नापना है। अब इसने ये दिमाग नहीं लगाया, देखो मजदूर नहीं है, ये बात ध्यान रखना, पढ़ा लिखा आदमी है, इंजीनियरिंग करी हुई है। मजदूर होता ना इसकी जगह तो वो क्या कहता, इंची टेप से नापूँगा भाई। अगर कोई इसको बोलता है कि बुर्ज खलीफा की हाइट को आप क्या करो, मेजर करो, तो वो क्या कहता, मजदूर इंची टेप से नापूँगा, बिकॉज उसने पढ़ाई नहीं कर रखी है, उसने ये चैप्टर ही नहीं देखा trigonometry. बट ये इंजीनियरिंग है, अब इसने अपना दिमाग लगाया और इसने कहा कि यार मैं बिना मेहनत की इसकी हाइट को निकाल दूँगा, ठीक है। मजदूरी तो मजदूरी करेगा भाई, इंची टेप लाएगा फिर बड़ा से देखेगा, और पहली बात तो इंची टेप मिलेगा ही नहीं इतना बड़ा, ठीक है। तो <clears throat> ये इंजीनियरिंग करा हुआ बंदा ये क्या कहेगा कि मैं बुर्ज खलीफा की हाइट को बिना इंची टेप के नाप के दिखाऊँगा, ठीक है, क्योंकि इंजीनियर है। तो इसने क्या करा, इसने कहा कि यार मैंने एक trigonometry चैप्टर पढ़ा हुआ है मेरे कॉलेज टाइम में, इंजीनियरिंग करी थी जब, ठीक है। और इस चैप्टर के अंदर मुझे हमारे सर ने बताया था कि यार आप हाइट किसी की भी निकाल सकते हो, आप डिस्टेंस किसी का भी निकाल सकते हो, क्लियर है। तो इस चिंटू ने क्या किया, <coughs> यहाँ से इसको देखा बुर्ज खलीफा, बुर्ज खलीफा का टॉप यही है ना, ये टॉप है, इस टॉप को देखा इसने, इसकी आँख यहाँ पर है, चिंटू की आँख यहाँ पर है और इसके टॉप को देख रहा है। तो टॉप को जब देखेगा तो बेटा यहाँ पर क्या बनेगा, एक एंगल बनेगा। क्या बनेगा, यहाँ पर एक एंगल बनेगा। इस टॉप को इसने जैसे ही देखा तो यहाँ पर एक एंगल बन रहा है। कौन सा एंगल बन रहा है, यहाँ पर एक एंगल बन रहा है, क्लियर है। और देखो एक बात मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि आप मुझे एक बात बताओ, बुर्ज खलीफा से चिंटू थोड़े से डिस्टेंस में है, तो ये डिस्टेंस तो अपन मेजर कर सकते हैं या नहीं कर सकते, मुझे बताओ। ये वाला डिस्टेंस तो अपन मेजर कर सकते हैं ना, क्योंकि बुर्ज खलीफा के पास में खड़े होकर अपन बुर्ज खलीफा को अगर देखेंगे, उसकी हाइट को देखेंगे, तो ये डिस्टेंस तो मेजर किया जा सकता है, ठीक है। तो ये तो उसने देख लिया कि भाई ये <coughs> इतना डिस्टेंस है, मान के चलो टेन मीटर के डिस्टेंस पे चिंटू हमारा खड़ा है। लेकिन उसको ये नहीं पता बेटा, और उसको ये चीज़ पता है कि मैं इस हाइट को देख रहा हूँ ना, ये हाइट जो है ना, ये हाइट हाइट इस हाइट को देख रहा हूँ, बुर्ज खलीफा की हाइट को जब देख रहा हूँ तो एक मेरा एंगल बन रहा है, और ये एंगल जो बन रहा है ना, ये कितने डिग्री का बन रहा होगा, किसी ना किसी डिग्री का बन रहा होगा। वो देख रहा है तो उसने देखा कि यार मेरा एंगल जो बन रहा है वो 45 डिग्री का बन रहा है। बात समझ में आ रही है, 45 डिग्री का एंगल बन रहा है बस। अब देखो trigonometry कहती है कि तुम मुझे एक साइड दो, एक एंगल दो, बस मैं हर चीज़ निकाल सकती हूँ। अब देखो हमारे पास में एक साइड भी है और हमारे पास में एक एंगल भी है, इसका मतलब है कि ये हाइट निकल सकती है बुर्ज खलीफा की, निकल सकती है ना। बस ये चैप्टर की एप्लीकेशन है, इस चैप्टर को हमारे को यहीं पे यूज़ करना है।
<coughs> किसी की हाइट नापनी होगी, हालांकि एप्लीकेशन ऑफ trigonometry जो नेक्स्ट चैप्टर आप पढ़ने वाले हो उसमें आप एप्लीकेशन ऑफ trigonometry लगाओगे, लेकिन मैंने आपको trigonometry चैप्टर का मतलब ही समझा दिया कि भाई वहाँ पर आपका यूज़ करना है। क्लियर है बात? बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो ये चीज़ें मैंने आपको समझा दी। <coughs> अब देखो हम धीरे धीरे इसको देखते हैं क्या है भाई trigonometry. थीटा को हम आंख मानेंगे, ये मैंने कहा थीटा को हम क्या मानेंगे, आंख मानेंगे। जहां पर थीटा वहीं पर आंख पड़ी है। और थीटा का देखो सिंबल भी देखो भाई, सिंबल भी देखो आंख की जैसे होता है। क्लियर है? तो थीटा को हमारे को क्या मानना है, आंख मानना है। <coughs> और आंख हमारी एंगल बनाती है, आंख हमेशा हमारी एंगल बनाएगी। हम किसी भी चीज़ को देखते हैं ना तो किसी ना किसी एंगल से देखते हैं, देखते हैं या नहीं देखते हैं? किसी भी चीज़ को आप देखो, देखो बैठे बैठे देखो एंगल बना रही है, आपकी गर्दन एक एंगल बना रही होगी। ठीक है, तो थीटा हमेशा क्या बनाता है, आंख बनाती है, और आंख हमारा एंगल बनाती है, इसलिए थीटा को एंगल होता है, थीटा को एंगल बोलते हैं, थीटा एंगल होता है। <coughs> क्लियर है बात? तो थीटा वीटा आप पढ़ोगे ना तो थीटा क्या होता है, एक तरह से एंगल होता है। क्लियर है बात? चलिए अब trigonometry की डेफिनेशन देखते हैं और <coughs> देखते हैं कैसे क्या है। तो देखो trigonometry to find the distance and height we can use the mathematical techniques. भाई हम पढ़े लोग हैं, मजदूर नहीं है, पढ़े लिखे लोग हैं, तो मैथमेटिकल टेक्निक्स का यूज़ करके हम हाइट एंड डिस्टेंस निकालेंगे। क्लियर है? Which come under the trigonometry, जो कि trigonometry के अंदर आती है, जैसे कि चिंटू ने दिमाग लगा के किया था। ठीक है, बुर्ज खलीफा की हाइट निकाली थी। It shows the relationship between the sides and the angles. देखो ये रिलेशनशिप बिटवीन द, ये क्या शो करती है, ये क्या रिप्रेजेंट करती है, साइड्स एंड एंगल के बीच में रिलेशनशिप को प्रेजेंट करती है। ठीक है, अब देखो एक मेन पॉइंट वाली बात है कि generally, generally it is use in the case of right angle triangle. Generally it is used in the case of a right angle triangle. Right angle triangle के अंदर ही trigonometry लगेगी और कोई ट्रायंगल यहाँ पर यूज नहीं होगा आपके, राइट एंगल ट्रायंगल ही यहाँ पर यूज होगा। क्लियर है बात? ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो को पढ़ते हैं। ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो क्या होते हैं? <coughs> In a right angle triangle the ratio of its sides and the acute angle is the trigonometric ratio of the angles. ठीक है, एक <coughs> राइट एंगल ट्रायंगल के अंदर क्या होगा, एक साइड और एक्यूट एंगल के बीच में जो रेशोज होंगे वही trigonometric ratios of the angles होते हैं। क्लियर है? अभी मैं आपको समझाता हूँ ट्रिग्नोमेट्रिक रेशोज कौन-कौन से होते हैं। देखो सबसे पहली बात तो <coughs> एक मैंने सामने आपके सामने राइट एंगल ट्रायंगल दिखाया है। देखो आपको पता है ये स्लांट है तो ये तो हाइपो होगी भाई, है ना, ये आपको दिख रहा है हाइपो। <coughs> क्लियर है? ये अपोजिट है। देखो थीटा आपका यहाँ पर है, आंख आपकी यहाँ पर है। ये क्या है, मैंने आपको कहा था थीटा को हमेशा क्या मानना है, आंख मानना है, और आंख क्या बनाती है, एक एंगल बना रही है, बना रही है आंख। अब देखो थीटा के जो सामने होगी <coughs> वो हमेशा परपेंडिकुलर होती है, बात ध्यान रखना। जहां पर आपका थीटा बैठा हुआ है वही हमारा क्या होता है, परपेंडिकुलर होता है। तो थीटा के सामने वाली साइड, अपोजिट साइड ये वाली है ना, मतलब थीटा अगर यहां पर है तो परपेंडिकुलर अभी कौन है हमारा, बीसी है। क्लियर है? और थीटा के एडजेसेंट जो होती है वो बेस होती है बेटा।
थीटा के जो एडजेसेंट होती है वो क्या होती है, हमारी बेस होती है। क्लियर है बात? और स्लांट जो दिखेगी, स्लांट तो बिल्कुल डिफरेंट ही लगेगी। राइट एंगल ट्रायंगल कभी बनाओगे ना, स्लांट दिखेगा, वो हाइपो होता है हमेशा, लॉन्गेस्ट साइड होती है हाइपो। क्लियर? <coughs> तो यहाँ पर देखो, in this right angle triangle angle B 90 degree आपको दिख रहा है। If we take angle A as acute angle, angle A को हमने एक्यूट एंगल लिया है, देन थीटा हमारा यहीं पे पड़ा है बेटा, A B is the base हो गया, देखो ए बी मैंने बेस लिखा है, B C is the perpendicular, B C जो है परपेंडिकुलर है, A C is the hypotenuse, बिल्कुल यूनिक लग रहा है। अब देखो ये वाला पॉइंट ध्यान रखना, थीटा 90 डिग्री पर नहीं होता है, ऐसा क्यों, ये मैं लेक्चर में समझाऊंगा, ये क्यों लिखा मैंने नोट्स में, अब मैं आपको समझाता हूँ थीटा 90 डिग्री पर क्यों नहीं होता है। देखो कभी भी अगर थीटा, अब बात समझना, ठीक है, मैं इसको रब कर रहा हूँ, अब चीज़ों को समझने की कोशिश करना, ठीक है। देखो थीटा को मैंने यहाँ पर क्यों नहीं रखा, थीटा आपका देखो यहाँ पर हो सकता है, यहाँ पर है भी, और थीटा एक यहाँ पर हो सकता है, एक यहाँ पर हो सकता है। थीटा कभी भी बेटा <coughs> यहाँ पर नहीं होगा, थीटा कभी भी यहाँ पर नहीं होगा। क्यों नहीं होगा 90 डिग्री पे? 90 डिग्री पे थीटा इसलिए नहीं होगा, देखो <coughs> कभी भी थीटा, जब आपकी आंख, थीटा क्या होता है, आंख होती है, इस आंख को क्या आप बिल्कुल ऐसे देखोगे ऊपर, हाँ क्या, या बिल्कुल आंख को ऐसे करके देखोगे, कभी आप ऊपर ऐसे देखोगे? बात समझ में आ रही है? थीटा कभी भी 90 डिग्री नहीं हो सकता है, आप 90 डिग्री पे कैसे देखोगे बताओ, नहीं देख सकते हो ना। तो थीटा हमारा 90 डिग्री पे नहीं होगा, मतलब आंख हमारी कभी भी थीटा मतलब 90 डिग्री पे नहीं हो सकता है, पॉसिबल ही नहीं है भाई, ठीक है। एंगल बनाता है ना तो एंगल हमेशा अक्यूट ऐसे ही बनेगा। क्लियर है बात? कोई दिक्कत, कोई परेशानी? ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। 90 डिग्री से अबाउ जा ही नहीं सकता हमारा थीटा, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। <coughs> Let us look at the both cases. अब देखो यहाँ पर मैं आपको ये समझाना चाहता हूँ कि थीटा अलग अ, अ, अगर आपका अलग अलग प्लेसेस पे है तो हमारे क्या होंगे, एक तरह से रेशोज जो होंगे ना वो भी डिफरेंट निकलेंगे। जो हमारी परपेंडिकुलर होगी, हाइपो, हाइपो तो बिल्कुल वही होगी, यूनिक रहती है क्योंकि, लेकिन परपेंडिकुलर हुआ है ना, बेस हुआ, ये चेंज होते रहेंगे अगर हमारा थीटा अलग अलग प्लेसेस पे है। देखो फर्स्ट वाली कंडीशन अगर आप देख रहे होंगे तो हमारा थीटा अभी यहाँ पर पड़ा है ए पे, दिख रहा है ये वाला थीटा, ठीक है। और सेकंड वाले केस के अंदर हमारा जो थीटा है ना वो एंगल सी पे पड़ा है, दिख रहा है आपको? देखो मैंने लिख रखा है एंगल ए पे थीटा है, यहाँ पर एंगल सी पे थीटा है। क्लियर है? <coughs> अब यहाँ पर देखो in a right angle triangle ABC right angle at B. अब मैं आपको चीज़ें समझाता हूँ, इसको आप पढ़ लेना, कोई दिक्कत नहीं है। रेशियोज अब मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ कि अगर आपका थीटा यहाँ पर है तो मैंने आपको क्या समझाया था अभी प्रीवियस वाली स्लाइड्स के अंदर, वहाँ पर मैंने आपको ये समझाया था <coughs> कि थीटा जहाँ पर भी है उसके अपोजिट जो साइड होती है वो क्या होती है, हमारी परपेंडिकुलर होती है। अपोजिट साइड जो होती है वो परपेंडिकुलर होती है और एडजेसेंट साइड्स क्या होती है, हमारी बेस होती है। तो थीटा अगर हमारा यहाँ पर है तो परपेंडिकुलर इसके लिए क्या बोलेंगे, आप कहोगे बीसी को। क्लियर है? अगर थीटा हमारा यहाँ पर है तो परपेंडिकुलर हमारा बीसी है, और अगर थीटा हमारा यहाँ पर है तो बेस क्या होगा, इसकी एडजेसेंट कौन है बताओ? ये एडजेसेंट देखो हाइपो भी है और ये भी है, बट हाइपो तो हाइपो ही होती है तो हाइपो ही रहेगी, बट ये वाली दूसरी साइड ये एडजेसेंट है तो ये क्या होगी, इसकी बेस होगी।
क्लियर है? तो यहाँ पर मैंने आपको ये समझा रखा है, अगर साइन ए की बात करें तो sine A perpendicular upon hypo होगा, ठीक है। परपेंडिकुलर देखो यहाँ पर क्या है बी सी और यहाँ पर क्या है हाइपो ए सी। अब देखो यहाँ पर भी परपेंडिकुलर और हाइपो होगा, लेकिन साइन सी, अगर सी की बात करूँ, थीटा अगर आपका यहाँ पर पड़ा है, देखो साइन थीटा होता है, यहाँ पर <coughs> थीटा, थीटा ए पे पड़ा था तो मैंने ए लिखा, साइन थीटा, थीटा सी पे पड़ा था तो मैंने यहाँ पर साइन सी लिखा। क्लियर है? अब सी पे अगर मेरा थीटा पड़ा है तो परपेंडिकुलर हाइपो होता है साइन, ठीक है। मैं अभी आपको समझाऊंगा यहाँ पर आगे वाली स्लाइड्स के अंदर पी बी पी पर पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ये चीज़ आपको, ठीक है। तो पी अपॉन एच आपको अभी समझ में नहीं आ रहा होगा क्या है, लेकिन अभी मैं आपको समझाऊंगा। तो देखो पी अपॉन एच होता है, ठीक है। तो परपेंडिकुलर क्या हो गया, देखो यहाँ पर परपेंडिकुलर क्या था बेटा, बी सी था, था बी सी, लेकिन यहाँ पर परपेंडिकुलर हमारा चेंज हो गया ए बी। बात समझ में आ रही है? क्योंकि यहाँ पर देखो सी पर पड़ा है, अगर हमारा थीटा सी पे है तो सी के अपोजिट साइड कौन सी है बेटा, अभी यहाँ पर ए बी है तो अपोजिट साइड सी परपेंडिकुलर होगी, तो ए बी यहाँ पर, यहाँ पर थीटा हमारा यहाँ पर था तो थीटा के अपोजिट साइड यहाँ पर बी सी है, इसलिए परपेंडिकुलर यहाँ पर बी सी। तो इस वाली टेबल को आप देख लेना, क्लियर है। चलिए अब देखो हुआ क्या था एक्चुअली, इनके नाम जो थे ना साइन कोसाइन टेंजेंट, ये दिख रहे होंगे आपको unique unique name, sine cosine tangent cosecant secant cotangent. भाई नाम पढ़ने में ही अटपटा लग रहा है, थोड़ा सा टेडियस लग रहा है, ठीक है। तो प्रॉब्लम हो रही है ना नाम को पढ़ने में। तो हमने क्या किया कि भाई <coughs> इन नाम को थोड़ा सा ईजी बनाने की कोशिश करी, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल कुछ बड़े नेम होते हैं, लक्ष्मी नारायण, जिसको हम क्या बोलते हैं, लक्ष्मी बोल देते हैं, है ना, किसी का नाम है लक्ष्मी नारायण तो हम क्या बोल देंगे उसको, लक्ष्मी बोल देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखो साइन ए था तो हमने इसको ई हटा दिया और ओनली साइन रखा। को साइन ए था तो हमने I N E हटा दिया, कोस रखा। बात समझ में आ रही है। टेंजेंट था तो हमने जी ई एन टी हटा दिया, टेन रखा, ठीक है। कोसिकेंट था, कोसेक रखा, ए एन टी हटा दिया। सिकेंट था, सेक रखा, ए एन टी हटा दिया। कोटेंजेंट था तो क्या रखा हमने, कोट रखा और एंजेंट हटा दिया। क्लियर है? तो हाँ, ये एक तरह से शॉर्ट फॉर्म है नेम की। क्लियर है बात? देख लेना, इस तरीके के पहले नेम चलते थे, फिर इनकी शॉर्ट, क्योंकि प्रॉब्लम आती थी पढ़ने में, कोसिकेंट बोलते थे, एक कोस थीटा बोल दो, कोसेक बोल दो, कोसिकेंट को हम कोसेक बोलेंगे। क्लियर है? तो इनके ऊपर भी क्वेश्चन बन जाते हैं कभी कभी, एमसीक्यूज में पूछ लेंगे कोसिकेंट इज रिप्रेजेंट, तो आपको बताना है कोसेक है, कोस दे देगा एक ऑप्शन, तो अब बच्चा कंफ्यूज हो जाएगा कोस थीटा होगा, नहीं, कोसिकेंट का नाम क्या है, कोसेक। क्लियर है बात? चलो <coughs> trigonometric ratios with respect to angle A. अब देखो यहाँ पर मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूँ कि ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज को समझाना चाह रहा हूँ, जैसे कि अभी हमने पढ़ा, पहले भी मैंने आपको बता दिया ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा अच्छे से समझेंगे हम। देखो पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, मैंने आपको यहाँ पर ट्रिक के माध्यम से समझाने की कोशिश करी है, ठीक है। पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, क्लियर है? तो <clears throat> एक मिनट, ये <coughs> ठीक है, तो पंडित बद्री प्रसाद हर हर भोले, ये मैंने ट्रिक क्यों बनाई देखो आपके सामने, क्योंकि इस ट्रिक को मैंने इसलिए बनाया है आपके सामने कि देखो sine A P upon H, cos A B upon H, tan A P upon B, तो ये याद करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है। तो हम क्या करते हैं, पंडित बद्री प्रसाद हर हर भोले के नाम से, तो पंडित का पी ले लिया हमने, बद्री का बी ले लिया, प्रसाद का पी ले लिया, हर का एच ले लिया, हर का एच ले लिया, बी का भोले का बी ले लिया, इस तरीके से हमने लिख दिया। ठीक है, ये हमने एक तरह से टेबल बना दी। अब आपको ऐसे याद करना है, देखो sine cos tan cosec sec cot, कैसे याद करोगे? Sine cos tan cosec sec cot, कोई कोई ऐसे याद करता है sine cos tan cot sec cosec, तो कैसे भी आपको जो ठीक लगे, लेकिन मैं आपको ये बोलूँगा sine cos tan cosec sec cot, ऐसे याद करो। ठीक है, तो sine cos tan cosec sec cot, तो मैं आपको समझाना चाहता हूँ यहाँ पर देखो, यहाँ पर जो पी है ये परपेंडिकुलर को रिप्रेजेंट कर रहा है, बी जो है वो बेस है और एच जो है वो हाइपोटेनियस है। तो अगर मैं आपसे पूछता हूँ साइन थीटा क्या होता है, तो साइन थीटा जो होता है वो पी अपॉन एच होता है। ऐसे पढ़ोगे इसको, साइन थीटा के लिए पी अपॉन एच। और अगर मैं आपसे पूछता हूँ कोसेक थीटा क्या होता है, तो कोसेक थीटा को आप पढ़ोगे H upon P, H upon P. ठीक है, सिमिलरली कॉस थीटा अगर पूछता हूं तो कॉस थीटा होता है बी अपॉन एच, और सेक थीटा पूछता हूं तो H upon B, tan theta पूछता हूं तो P upon B, cot theta पूछता हूं तो बी अपॉन पी। क्लियर है बात? इस तरीके से आपको याद करना है। ठीक है, तो पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, पंडित जी को आप याद कर लो। <coughs> ठीक है, अब यहाँ पर देखो <coughs> रिमार्क, अगर देखो एंगल ए की बात कर रहा हूं मैं, यहाँ पर एंगल ए को यूज किया है मैंने, sine A cos A, theta की जगह ए ए आ रहा है। ठीक है, तो ये यहाँ पर एक तरह से ए की बात हुई है, ये मैंने फिगर बना रखा है, इसको आप देख लेना। अब देखो रिमार्क, <coughs> ये इंपॉर्टेंट चीज है। If we take angle C as acute angle then B C will be base and A B will be perpendicular. Hypotenuse remains the same such that A C, so the ratio will be according to that only. Angle C जो है वो एक तरह से अक्यूट एंगल है, ठीक है, and then B C will be base, तो बी सी क्या होगा हमारा, बेस होगा, क्लियर है, and A B will be perpendicular, A B जो होगा वो परपेंडिकुलर होगा। देखो अगर angle, if we take angle C, ये दिख रहा है आपको फिगर, यहाँ पर एंगल सी दिख रहा है ना, मैंने अभी आपको समझाया था। अगर मैं सी लेता हूँ तो सी के एडजेसेंट, सी के अपोजिट कौन है भाई, सी के अपोजिट कौन है, आप कहोगे सर सी के अपोजिट ये है। अभी अगर सी लेता हूं, देखो अभी तो ए लिया इसलिए मैंने बताया एडजेसेंट ये है अपोजिट ये है, लेकिन अगर सी अगर लेता हूं तो सी के अपोजिट कौन होगा, ये होगा, और एडजेसेंट कौन होगा, ये होगा। तो सी के अपोजिट वाला हमारा परपेंडिकुलर होगा, मतलब यहां पर मैंने बताया A B will be perpendicular and hypo, hypo तो यूनिक है, दिखती है स्लांट, ठीक है, और, और जो बी सी होगी वो क्या होगा हमारा एक तरह से will be base, ठीक है, बी सी जो होगा वो बेस होगा, क्यों? क्योंकि ये एडजेसेंट है इसके। क्लियर है? तो फर्स्ट वाला पॉइंट तो क्लियर है। सेकंड वाला, <coughs> if the angle is same then the value of the trigonometric ratio of the angle remain the same whether the length of the side increases or decreases. If the angle is same, then the value of trigonometric ratio of the angle remain the same whether the length of the sides increases or decreases. इसका मतलब आप समझे, देखो अगर एंगल की वैल्यू सेम है, एंगल की वैल्यू सेम होने का मतलब है कि देखो ये तो 90 डिग्री है, ये एंगल थोड़ा सा चेंज होगा, ये मान के चलो अगर 45 हो गया तो ये तो हमारा 45 निकलेगा एंगल सम प्रॉपर्टी से। समझ रहे हो मेरी बात को? एंगल सम प्रॉपर्टी से ही 45 अगर हो गया तो ये 45 होगा, अगर ये 45 है, ये 45 है, इसका मतलब क्या है भाई? इसका मतलब ये है कि if the angle is same then the value of trigonometric ratio of the angle remain the same. तो value of the trigonometric ratio की जो होगी ना वैल्यू, वो क्या होगी, एक तरह से सेम आएगी। क्लियर है? और डिपेंड करेगा वो लेंथ ऑफ साइड्स पे, इंक्रीज होती है या डिक्रीज होती है। क्लियर है? चलिए, तो ये मैंने आपको बता दिया। और, और क्या बता रहा है भाई, in a right angle triangle, ये रेशियोज में आपको मैं बताऊंगा जब हम इसके एप्लीकेशन ऑफ trigonometry पढ़ेंगे ना, उसमें यूज होगा ये वाला पॉइंट। ठीक है। और थर्ड पॉइंट है, in a right angle triangle the hypotenuse is the longest side, so sine A और cos A will always be less than और equal to 1, and the value of sec A और cosec A will always be greater than और इक्वल टू 1। पॉइंट वाली बात है, याद रखनी है मेरे भाई, ठीक है। एमसीक्यूज में क्वेश्चन बनने के चांसेस 100% है इसके। ये बात समझ नहीं आई ना, चलो आगे समझाता हूँ। ये बात समझ में आई तुम्हारे को? लेस देन और इक्वल टू 1, ऑलवेज भी ग्रेटर देन और इक्वल टू 1, नहीं आई ना बात समझ में? अभी आगे मैं समझाता हूँ, आगे वाली स्लाइड्स देखते चलो। चलो हो गया। चलो trigonometric ratio of some specific angles, अब समझाऊंगा बेटा वो वाली बात, ठीक है। ये दिख रही है ना ये वाली बात, दोनों रोज में साइन ए और कॉस ए की वैल्यू देख लो, लेस देन और इक्वल टू 1 है। जो बात कही थी पिछली वाली स्लाइड में वो ये वाली स्लाइड है, ठीक है। तो trigonometric ratio of some specific angle, देखो ये एक तरह से ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल है, <coughs> ये आपको याद होनी चाहिए। अब आप कहोगे सर क्या बोल रहे हो, याद मत कराओ, बिल्कुल याद नहीं कराएंगे, थोड़ा सा मुश्किल है ना ऐसे याद करना, चिंता मत करो बेटा, इसे भी हम आगे लेक्चर में बनाना सीख लेंगे, अभी बनाना सिखा दूंगा, चिंता मत करो, ठीक है। अभी बनाना सिखाता हूँ, रुको 2 मिनट, अभी बनाना सिखाता हूँ। दोनों रोज में साइन ए और कॉस ए की वैल्यू देख लो बेटा, लेस देन और इक्वल टू 1 है, जो मैंने पिछली स्लाइड में आपको बोला था, longest side, so sine A और cos A will always be less than और इक्वल टू 1। ये चीज़ मैं आपको यहाँ पर समझाना चाह रहा हूँ। यहाँ पर देखो साइन ए और कॉस ए की वैल्यू देख लो, 0 1, 1 अपॉन 2, रूट थ्री अपॉन 2, इन सब वैल्यूज को चेक करो, ये लेस देन <coughs> और इक्वल टू 1 है। देखो यहाँ पर 1 आ रही है, यहाँ पर 1 आ रही है, और बाकी सब वैल्यूज लेस देन है। क्लियर है? <coughs> यहाँ पर देखो ये दोनों ब्लॉक्स कॉसेक ए और सेक ए, ये वाले दोनों कॉलम्स देख लो, दोनों रोज देख लो, कॉसेक ए और सेक ए की वैल्यू ग्रेटर देन और इक्वल टू 1 है। <coughs> देख लो आप, ग्रेटर देन और इक्वल टू 1 है, 2 दिख रही है आपको, 1 से तो ग्रेटर देन है और 1 से इक्वल भी है, ठीक है। टू अपॉन रूट थ्री की वैल्यू 2 से ग्रेटर ही होगी, या <coughs> वन से ग्रेटर होगी, ठीक है। समझ रहे हो मेरी बात को? <coughs> तो ये एक तरह से टेबल आपके सामने रिप्रेजेंट करती है और इसी के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन फुल बनते हैं भाई, फुल बनते हैं, ये याद होनी चाहिए आपको। अब देखो यहाँ पर मैंने आपको बोला थोड़ा सा मुश्किल है इस टास्क को याद करना, मैं भी समझता हूँ यार बहुत मुश्किल है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें अपने को याद नहीं करनी है, मैं आपको टेबल बनाना सिखाता हूँ। जब एग्जाम्स आएगा ना तो एग्जाम में आपको सिंपल सी बात है, पहले आपको क्या करना है, ये टेबल ही बनानी है आपको पीछे, क्योंकि trigonometry के क्वेश्चंस आएंगे डेफिनेटली बात है, और रेशियोज के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, वैल्यू के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन आएंगे। ये वैल्यू होती है, ये एक तरह से वैल्यू है इनकी, तो वैल्यू के ऊपर बेस्ड जब क्वेश्चन आएंगे तो आपको वैल्यू याद होगी, जब भी तो आप क्वेश्चन को कर पाओगे, ठीक है। तो आपको क्या करना है, वहाँ पर टेबल को बना लेना है। कैसे बनती है टेबल ये बनाना मैं आपको सिखाता हूँ, ठीक है। तो देखो जीरो डिग्री, <coughs> इस जीरो डिग्री को क्या करना है भाई, जीरो लिख दो, थर्टी डिग्री यहाँ पर वन लिख दो, यहाँ पर टू लिख दो, यहाँ पर थ्री लिख दो, यहाँ पर फोर लिख दो। क्लियर है बात। अब इसके डिवाइड में फोर लिख दो, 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 इसके डिवाइड में फोर लिख दो। इतना काम क्लियर है। अब ये डिवाइड में फोर लिखने के बाद में बेटा क्या करो, इसका अंडर रूट कर दो, इसका भी अंडर रूट कर दो, अंडर रूट कर दो, अंडर रूट कर दो और अंडर रूट कर दो। क्लियर है, कर दिया अंडर रूट। चलो अब करो इनको सॉल्व। तो जब इनको सॉल्व करोगे तो देखो <coughs> जीरो अपॉन फोर को जब आप सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, zero upon two, zero upon two तो क्या होगा, जीरो ही तो होगा। तो यहाँ पर क्या आ रहा है बेटा, जीरो। इसको सॉल्व करो, देखो वन अपॉन फोर को, तो वन का स्क्वायर रूट क्या होता है, वन ही होता है, और रूट फोर स्क्वायर रूट में है ना, रूट वन है और रूट फोर है, रूट फोर किसका होता है, टू का होता है, तो वन अपॉन टू, देखो वन अपॉन टू यहाँ पर आ गया, ठीक है। Root root two upon root four है, तो रूट टू का स्क्वायर रूट होता है क्या, आप कहोगे नहीं। देखो इसको टू अपॉन फोर रूट के अंदर है, इसको आप रिड्यूस कर सकते हो ना, टू वन या टू, टू टू या फोर करो। अब देखो ये एक तरह से सिंप्लीफाई होके ये हो गया। अब देखो वन का स्क्वायर रूट क्या होता है, वन ही होता है। क्या रूट टू का स्क्वायर रूट होता है, नहीं होता है, तो ये रूट टू ही रहेगा। बात समझ में आ रही है। अब देखो इसको देखो रूट थ्री अपॉन फोर, क्या थ्री का स्क्वायर रूट होता है, नहीं होता है, तो रूट थ्री में ही रहेगा। और फोर का स्क्वायर रूट होता है, बिल्कुल टू होता है, तो ये देखो बन रही है। अब देखो फोर से फोर कट, क्या आ गया, square root, root of one, तो रूट ऑफ वन क्या होगा हमारा, वन ही तो होगा, तो ये वन आ गई। अब देखो ये वाली वैल्यूज आने के बाद में आपको क्या करना है, कॉस ए निकालना है ना, तो पीछे से स्टार्ट करो। ये वाली वैल्यू को आप क्या करो, यहाँ पर ले आओ, इस वाली वैल्यू को आप यहाँ पर ले आओ, ये आ गई, ठीक है। इस वाली वैल्यू को आप यहाँ पर ले आओ, इस वाली वैल्यू को आप यहाँ पर ले आओ, इस वाली वैल्यू को आप यहाँ पर ले आओ। आ गया कॉस ए बनाना, ऐसे बनेगा। टेन ए जो होता है वो क्या होता है, sine A divided by cos A, clear है। तो sine A divided by cos A मतलब क्या होता है भाई, साइन ए, साइन क्या है हमारा, जीरो है, साइन ए की वैल्यू कितनी है, जीरो है, तो आप लिखोगे zero divided by cos A की वैल्यू कितनी है बेटा, कोस ए की वैल्यू वन है, और जीरो अपॉन वन क्या होगा, जीरो ही तो होगा, सिंपल सी बात है। तो जीरो अपॉन वन क्या होगा हमारा, जीरो होगा, तो देखो जीरो आ रहा है, ठीक है। सिमिलरली <coughs> टेन ए निकाल रहे तो इन दोनों के लिए भी ए करेंगे तो वन अपॉन टू और रूट थ्री अपॉन टू करेंगे तो one upon two divided by root three upon two करो। देखो one upon two divided by root three upon two करोगे आप तो क्या होगा, टू से टू कट जाएगा तो वन अपॉन रूट थ्री आएगा। सिंपल सी बात है। ऐसे यहाँ पर देखो इन दोनों को डिवाइड करोगे रूट टू से रूट टू कटेगा तो क्या आएगा, वन अपॉन वन मतलब वन आएगा, आ रही है वन वैल्यू। ऐसे ही simplify root three upon two, one upon two, two से टू कट जाएगा तो रूट थ्री अपॉन वन बचेगा, रूट थ्री अपॉन वन क्या होगा, रूट थ्री होगा। ठीक है, ऐसे ही वन अपॉन जीरो करेंगे। अब देखो यह वाला केस देखो, वन अपॉन जीरो जब आप करोगे वन अपॉन जीरो तो कभी भी डिनोमिनेटर में जीरो नहीं होता है। अगर डिनोमिनेटर में जीरो है इसका मतलब है कि वैल्यू नॉट डिफाइंड होगी। ठीक है, अनडिफाइंड कर ही नहीं सकते भाई डिफाइंड। क्लियर है। चलो इतनी आपने टेबल बनाना सीख ली ना, ये तीनों बस कोसे के सेके कोटे तो निकलेगा हमेशा, आराम से निकलेगा। क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पर मैंने आपको पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले बताया था ना, साइन जो होता है वो कोसेक का उल्टा होता है, कोस जो होता है वो सेक का उल्टा होता है, टेन जो होता है वो कॉट का इक्वल, ये दोनों <coughs> रेसिप्रोकल होते हैं एक दूसरे के। क्लियर है बात? तो देखो यहाँ पर क्या है बेटा, कोसेक ए किसका उल्टा होगा, साइन ए का, तो यहाँ पर मैं cosec A sine A, cos किसका उल्टा होगा, सेक का, और टेन किसका उल्टा होगा, कॉट का। तो कोसेक ए <coughs> साइन ए का उल्टा होगा। अगर साइन ए की वैल्यू बेटा जीरो है ना, तो ये जीरो को क्या लिखेंगे हम, पूरा जीरो अपॉन वन, तो कोसेक ए क्या होगा, वन अपॉन जीरो, रेसिप्रोकल होगा ना, तो वन अपॉन जीरो, फिर से भाई नीचे जीरो आ गया, इसका मतलब है कि वैल्यू नॉट डिफाइंड निकलेगी। क्लियर है? ऐसे ही हम देखो one upon two, one upon two का उल्टा क्या होगा, two upon one, two upon one क्या होता है हमारा, टू होता है, टू आ रही है। ठीक है, ऐसे ही one upon root two, one upon root two का उल्टा root two upon one, root two upon one क्या होगा, रूट टू होगा। ठीक है, ऐसे ही रूट थ्री अपॉन टू का उल्टा two upon root three, one का उल्टा, वन का उल्टा देखो वन का उल्टा क्या होगा, वन के नीचे क्या होगा, वन ही होगा, तो वन का वन का उल्टा क्या होगा, वन ही तो होता है। ठीक है, तो ये हो गया। ऐसे ही सेक का हम करेंगे तो सेक का आप कर लो, कॉट का देख लो, कॉट का भी आप कर लो। सेक किसका उल्टा होता है, कोस का उल्टा होता है, तो वन का उल्टा वन ही होगा, रूट थ्री अपॉन टू का उल्टा टू अपॉन रूट थ्री होगा, वन अपॉन रूट टू का उल्टा root two, one upon two का रेसिप्रोकल टू, जीरो का उल्टा जीरो अपॉन वन का उल्टा वन अपॉन जीरो, नीचे जीरो आ रहा है मतलब अनडिफाइंड। क्लियर है? कोट का कॉट किसका उल्टा होता है, टेन का होता है, तो जीरो, जीरो अपॉन वन था तो one upon zero not defined हो जाएगा बेटा। One upon root three, root three upon one हो जाएगा, रूट थ्री हो जाएगा। वन अपॉन वन, वन का उल्टा वन ही होगा, रूट थ्री का उल्टा रूट थ्री अपॉन वन है तो वन अपॉन रूट थ्री हो जाएगा, नॉट डिफाइंड। नॉट डिफाइंड क्यों आया भाई, जीरो अपॉन वन करने पर, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सॉरी नॉट डिफाइंड क्यों आया, नॉट डिफाइंड आया वन अपॉन जीरो, नीचे जीरो होगा ना जब भी तो नॉट डिफाइंड आया, तो इसका उल्टा कब जब करेंगे तो क्या आएगा, जीरो अपॉन वन, और जीरो अपॉन वन क्या होता है, जीरो ही तो होता है। क्लियर है? तो इस तरीके से आपको इसको ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल को आपको लर्न करना है।
ठीक है। <coughs> चलो तो ये वाले पॉइंट मैंने कर लिए, दोनों रोज में साइन है, ये वाला पॉइंट मैंने कर लिया, थोड़ा सा मुश्किल है, टास्क याद करवा दिया। ये कॉलम समझ नहीं आया होगा, चिंता मत करो, इसे भी आगे लेक्चर में समझा दूंगा। चलो इसको भी समझाता हूँ। देखो sine theta cosec theta is equal to one क्यों होता है? देखो साइन थीटा और cosec theta is equal to one क्यों होता है, इसका रीजन मैं आपको देता हूँ। देखो साइन थीटा, अगर मैं बात करूँ साइन थीटा और बात करूँ cosec theta is equal to one क्यों होता है? देखो sine theta into cosec theta, बीच में कुछ भी नहीं है ना, तो इसका मतलब क्या है, इंटू ही तो है। तो साइन थीटा की वैल्यू अगर देखें तो साइन थीटा की वैल्यू मैंने आपको बताई थी क्या होती है, पंडित बद्री प्रसाद के हिसाब से पी अपॉन एच होती है। तो देखो पी अपॉन एच में लिखता हूँ आपके सामने, ये पी अपॉन एच लिखा, ठीक है। फिर कॉसेक थीटा की वैल्यू देखो, कॉसेक थीटा की वैल्यू क्या होती है बेटा, कॉसेक थीटा की वैल्यू होती है एच अपॉन पी, तो ये एच अपॉन पी लिखा, क्लियर है। देखो एच से एच कट, पी से पी कट, तो वैल्यू क्या आएगी, वन ही तो आएगा, समझ रहे हो, इसलिए वन होता है, ठीक है। ऐसे कॉस थीटा सेक थीटा, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के उल्टे होते हैं तो वन होगा। टेन थीटा कॉट थीटा एक दूसरे के उल्टे होते हैं, इसलिए इसका आंसर वन होगा। तो tan theta cot theta is equal to one, इसलिए ये बना है, क्लियर है। तो ये भी मैंने आपको समझा दिया है। आगे बढ़ते हैं तो <coughs> बाकी sine theta is equal to one upon cosec, ये आपको आ गया ना समझ में, क्योंकि ये इसके रेसिप्रोकल है। साइन थीटा का उल्टा कौन होता है, कॉसेक थीटा, इसलिए sine theta is equal to one upon cosec theta होगा। कॉस थीटा किसका उल्टा होता है, सेक थीटा का, तो cos theta is equal to one upon sec theta होता है, क्लियर है। <coughs> चलिए trigonometric ratios of complementary angle. देखो if the sum of two angles is 90 degree then it is called complementary angles. आपको पता है कॉम्प्लीमेंट्री और सप्लीमेंट्री एंगल्स आपने पढ़े होंगे, ठीक है। <coughs> In a right angle triangle one angle is 90 degree, एक एंगल तो 90 डिग्री होता ही है राइट एंगल ट्रायंगल के अंदर। अगर 90 डिग्री नहीं होगा एक एंगल तो राइट एंगल ट्रायंगल कैसे होगा, नहीं होगा ना, तो 90 डिग्री तो होगा, मस्ट है। So the sum of the other two angles is also 90 degree और they are complementary angles. और तो क्या होगा, एक एंगल अगर 90 डिग्री होगा तो दो <coughs> एंगल्स जो रिमेनिंग रहेंगे उन दोनों का सम क्या होगा हमारा, कॉम्प्लीमेंट्री तो होगा, उन दोनों का सम 90 डिग्री तो होगा। और 90 डिग्री होने का मतलब है कि जब दो एंगल्स का सम अगर 90 डिग्री होता है तो उन एंगल्स को हम क्या कहते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल। और जब दो एंगल्स का सम 180 डिग्री होता है तो उस एंगल को क्या कहते हैं, सप्लीमेंट्री एंगल्स। तो ये कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स होंगे। So the trigonometric ratio of the complementary angles will be क्या होते हैं, sine 90 minus A is equal to cos A, cos 90 minus A sin A, tan 90 minus A cot A, cot 90 minus A tan A, sec 90 minus A cosec A, cosec 90 minus A sec A। ठीक है, यहाँ पर उल्टा उल्टा कॉन्सेप्ट नहीं है, ऐसा कि साइन का उल्टा कर दो, sine 90 minus A cosec A कर दो, है ना, ये गलती मत करना, स्टूडेंट यहाँ पर बहुत गलती करता है। तो इसको याद करने की भी ट्रिक है भाई, लेकिन अभी नहीं, लेक्चर में समझाऊंगा, बिल्कुल लेक्चर ही चल रहा है, लेक्चर में समझाने की कोशिश करता हूँ। देखो यहाँ पर क्या है, sine 90 minus A is equal to cos A, इसका मतलब आप समझो क्या है, इसका मतलब यही है कि भाई <coughs> देखो साइन 90 माइनस थीटा के ऊपर बेस्ड के ऊपर क्वेश्चन आएंगे, उनको अपने को सॉल्व इसी तरीके से करना है। तो जब <coughs> अपन क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे ना, जब मैं आपको चीज़ें समझाऊंगा कि किस तरीके से इनको अपने को यूज़ करना है, इन आइडेंटिटीज को अपने को यूज़ करना है, ठीक है। तो यूज़ की तो बात छोड़ो, लेकिन आपको याद कैसे करना है, तो ये याद की ट्रिक मैं आपको समझा देता हूँ। देखो sine 90 degree minus A is equal to cos A है ना, तो cos A sine 90 minus theta is equal to cos theta. तो देखो अपन ने याद क्या किया था पंडित बद्री प्रसाद, और मैंने आपको एक सीक्वेंस याद करवाया था। सीक्वेंस कैसे याद करवाया था? साइन कॉस टेन, फिर मैंने याद करवाया था कोसेक सेक कॉट, याद करवाया था। तो 90 माइनस थीटा वाले कॉन्सेप्ट में याद रखना, साइन 90 माइनस थीटा जो होगा वो इसका बिल्कुल पड़ोसी होगा कॉस थीटा, ठीक है। और इन दोनों का याद रखना है टेन और कॉट का, टेन और कॉट का ये याद रखना है आपको, टेन और कॉट का, टेन नाइंटी माइनस थीटा होगा कॉट थीटा और कॉट 90 माइनस थीटा होगा टेन थीटा, क्लियर है। और इन दोनों का भी अपना ये वाला प्रोसेस चलेगा। कोसेक 90 माइनस थीटा जो होगा वो सेक थीटा होगा, sec 90 minus theta cosec theta होगा। आप देख लो ऐसे ही बन रहा है। तो इस तरीके से आपको, इसलिए मैंने याद कराया sine cos tan cosec sec cot याद कर लो। तो देखो 90 माइनस थीटा वाली अगर आपको आइडेंटिटीज याद रखनी है तो ऐसे ही याद रखना, sine 90 minus theta cos theta, cos 90 minus theta sine theta. फिर आपने टेन और कॉट वाला कॉन्सेप्ट बताया था, tan 90 minus theta cot theta, cot 90 minus theta tan theta. फिर कोसेक और सेक वाला, cosec 90 minus theta sec theta, sec 90 minus theta cosec theta. Clear है। इस तरीके से आप इन आइडेंटिटीज को याद कर सकते हो, तो कोई मुश्किल नहीं है। ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज, अब देखो कुछ आइडेंटिटीज होती है जैसे tan theta is equal to sine theta upon cos theta मैंने लिखा है, और cot theta is equal to cos theta upon sine theta लिखा है। ये ऐसा मैंने क्यों लिखा है, tan theta is tan theta जो होता है वो sine theta upon cos theta होता है, क्यों होता है बताओ? तो tan theta is equal to sine theta upon cos theta क्यों होता है बताओ, इसका रीजन। तो इसका रीजन ऐसा है कि देखो टेन थीटा जो होगा वो क्या होता है, पहली बात तो बताओ। हाँ, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले के हिसाब से अगर हम देखें तो टेन थीटा क्या होता है, देखो पी अपॉन बी होता है, होता है तो पी अपॉन बी होता है हमारा tan theta, P upon B होता है हमारा टेन थीटा। अब देखो टेन थीटा जो होता है sine theta upon cos theta क्या हो, क्यों होता है, इसका मैं रीजन आपको बताना चाह रहा हूँ। तो साइन थीटा अगर हम देखें, साइन थीटा क्या होता है जल्दी से बताओ, तो आप कहोगे सर साइन थीटा हमारा होता है <coughs> साइन थीटा देखो पी अपॉन एच होता है, ठीक है, तो P upon H, P upon H, और कॉस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा क्या होता है बी अपॉन एच होता है, कोई दिक्कत है? अब देखो P upon H और बी अपॉन एच को मैं जब सॉल्व करूंगा, <coughs> P upon H और बी अपॉन एच को जब मैं सॉल्व करूंगा, P upon H, फिर देखो sine theta upon cos theta मैंने क्यों करा है, साइन थीटा की वैल्यू पी अपॉन एच होती है, फिर divided by B upon H अगर हम करें तो एच से एच कट जाएगा तो पी अपॉन बी आएगा, और पी अपॉन बी क्या होता है हमारा टेन थीटा ही तो होता है, बात समझ में आ रही है? तो टेन थीटा ही तो होता है, तो टेन थीटा जो होता है ना वो साइन थीटा कॉस थीटा होता है। ऐसे कॉट थीटा और cos theta upon sine theta आप लगा सकते हो, इस तरीके से बनता है वो, है ना। अब कुछ आपको क्या करनी है, याद करने की कोशिश करनी है थोड़ा बहुत, ठीक है। हालांकि इसको भी मैं याद करवा सकता हूँ, लेकिन थोड़ा बहुत तो याद करने की कुछ कोशिश करो। तो sine square theta plus cos square theta one होता है, Sine square theta is equal to one minus cos square theta हो सकता है और cos square theta is equal to one minus sine. तो आपको तो ये याद रखना है बस, sine square theta plus cos square theta is equal to one. अब इससे ही आपको क्या ट्रांसपोज करना है, तो ये आइडेंटिटीज बन जाएगी आपकी, ये वाली आइडेंटिटीज और एक वाली। साइन स्क्वायर थीटा जो होगा कॉस स्क्वायर थीटा को आप ट्रांसपोज कर दोगे तो one minus cos square theta बन जाएगा, और कॉस स्क्वायर थीटा की वैल्यू निकालनी है तो साइन स्क्वायर थीटा को ट्रांसपोज कर दो तो one minus sine square theta बन जाएगा। ठीक है, तो एक आइडेंटिटीज आपको ये याद रखनी है बस ओनली। ठीक है, नेक्स्ट वाली देखो, cosec square theta minus cot square theta one होता है, फिर आप ट्रांसपोज करके आप ये बना सकते हो, तो एक आइडेंटिटीज आपको ये याद रखनी है। ठीक है, <coughs> sec square theta minus tan square theta is equal to one होता है, एक आइडेंटिटीज आपको ये याद रखनी है, और sine theta into cosec theta one होता है, ये आपको याद रखना है। क्लियर है? साइन क्योंकि कोसेक का उल्टा होता है तो साइन थीटा और कोसेक थीटा ये तो भले आप कोई दिक्कत नहीं, ये तीन तो आपको मेन करनी है, ये वाली, ये वाली। ठीक है, ये साइन थीटा और कोसेक थीटा तो मैंने याद करवा दिया आपको, sine theta into cosec theta दोनों एक दूसरे के रेसिप्रोकल होते हैं, तो इसका आंसर क्या होगा, वन ही होगा। तो इस तरीके से आपको करना है। क्लियर है? तो इस तरीके से आपको नोट्स भी आपको मेंटेन करने हैं, है ना, बिल्कुल ईजी नोट्स मैंने आपको मेंटेन करवाए और हर एक चीज़ आपके दिमाग में सेट हो जाएगी अगर आपने इसे ध्यान से समझा होगा। और एक बार अगर आप नोट्स मेंटेन कर लोगे ना तो बिल्कुल <coughs> कभी trigonometry आप भूलोगे नहीं अपनी ज़िंदगी में। ठीक है, तो हमारे YouTube channel maths with green board पर जाकर आप इस चैप्टर की प्रॉब्लम्स को देख सकते हो, आप देख ही रहे हो अभी। ठीक है, और जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं, जितने भी स्टूडेंट्स हैं, जितने भी आपके मिलने वाले हैं, जिसको भी आप जानते हैं, जिसको भी जो भी <coughs> नीडी पर्सन है कि यार जिसको trigonometry टफ लगता है, उसको भी आप यार ये वीडियो शेयर कीजिए, जो नोट्स मैं आपको भेज रहा हूँ वो भी आप शेयर कीजिए, जिससे कि trigonometry आसान लगे लोगों को, स्टूडेंट्स को आसान लगे। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। Thank you so much.